तो देखिए, मैंने अपनी कल वाली वीडियो के अंदर आपको बताया था कि ये जो इस टाइप की torch वाली हमारी एलईडी आती हैं, ये मार्केट में दो क्वालिटी के अंदर मिलती हैं। एक हमारी लो क्वालिटी की होती है और एक हाई क्वालिटी की होती है। तो उन दोनों के अंदर बीच का फ़र्क कैसे आप जान सकते हो, कैसे पहचान सकते हो कि जो आप एलईडी मार्केट से ले रहे हो वो अच्छी क्वालिटी की है या लो क्वालिटी की है, तो वो सारी बातें मैंने आपको अपनी कल वाली वीडियो के अंदर बताया हुआ है। लेकिन आज की वीडियो के अंदर हम बात ये करने वाले हैं कि ये हमारे पास अच्छी क्वालिटी की एलईडी भी है, ठीक है, लेकिन इस एलईडी को जब भी हम किसी torch या फिर किसी लाइट को बनाने के लिए यूज करते हैं तो ये एलईडी भी हमारी बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाती है। तो उसका क्या कारण है और कैसे हम अपनी इस एलईडी को लंबे टाइम तक यूज कर सकते हैं, तो आज की वीडियो के अंदर वही चीज़ मैं आपको फुल डिटेल से स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। तो वीडियो को भैया आप शुरू से एंड तक देखें और वीडियो को आगे स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तभी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें, अदरवाइज वीडियो को डिसलाइक करें। तो चलिए फ्रेंड, ज़्यादा समय न गवाते हुए वीडियो कंटिन्यू स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए क्या होता है कि जैसे हम मार्केट से एलईडी तो अच्छी क्वालिटी के ले आते हैं, लेकिन जब भी हम इसे किसी लाइट को बनाने के लिए या फिर किसी torch के अंदर इसको फिट करते हैं तो ये एलईडी हमारी एक या दो दिन से ज़्यादा नहीं चलती है, बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाती है। तो उसका कारण ये होता है कि देखिए जो इस टाइप की एलईडी होती है, जो भी हम अपनी torch या लाइट वगैरह अंदर इसको फिट करते हैं और उस हिसाब से काम होता है, तो वहाँ पे जो हमारी बैटरी लगी होती है, या तो आपको ऐसी फोर वोल्टेज की बैटरी मिल जाएगी या फिर इस टाइप की सेल वाली बैटरी मिल जाएगी जो कि हमारी थ्री पॉइंट सेवन वोल्टेज की होती है। तो इस तरह की बैटरी से अगर आप डायरेक्ट इस लाइट को यूज करोगे तो भैया ये वाली एलईडी आपकी ज़्यादा दिन तक चलने वाली नहीं है। तो इसको लंबे टाइम तक यूज करने के लिए आपको क्या चीज़ ध्यान रखनी पड़ेगी, यहाँ पे हमें 2.2 ओम्स का एक रेजिस्टेंस यूज करना पड़ेगा। ये ये जो रेजिस्टेंस है, ये आप क्वार्टर वाट के अंदर लो या फिर हाफ वाट के अंदर लो या एक वाट के अंदर लो, वो आपकी मर्जी है, लेकिन आपको सीधे इसे बैटरी से डायरेक्ट नहीं यूज करना है, इसके साथ में आपको ये रेजिस्टेंस यूज करना है। उसके अलावा अगर आपके पास 6 वोल्टेज की बैटरी है तो यहाँ पे आपको ये 8.2 ओम्स का रेजिस्टेंस यूज करना है इस एलईडी के साथ में, क्योंकि काफ़ी सारी जो अच्छी क्वालिटी की torch आती है जिसके अंदर 6 वोल्टेज की बैटरी होती है, तो वहाँ पे आपको 8.2 ओम्स का रेजिस्टेंस यूज करना है। अब यहाँ पे उसके बाद देखिए एक चीज़ और आपको ध्यान रखनी है कि जब भी आप इसे किसी torch के अंदर फिट करोगे तो ये देखिए ये मेरे पास एक torch रिपेयरिंग के लिए आई है, तो इसकी भी मैं वीडियो बनाऊंगा अगर टाइम बचेगा तो। तो यहाँ पे ये देखिए ये इसके पीछे ये हीटसिंक लगी हुई है, तो ये हीटसिंक भी आपको ज़रूर लगानी है। अगर आप बिना हीटसिंक के भी इस एलईडी को यूज़ करोगे तो भी ये बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगी। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। एक तो आपको अपनी बैटरी के अकॉर्डिंग जैसे मैंने आपको बता ही दिया है उस हिसाब से आपको ये रेजिस्टेंस यूज करना है, प्लस में ये जो हीटसिंक लगी हुई है ये भी आपकी लगी होनी चाहिए, तभी आपकी जो एलईडी है लंबे टाइम तक काम करेगी। अदरवाइज आपने ये रेजिस्टेंस लगा लिया और ये हीटसिंक नहीं लगाई और खाली आप इसे यूज कर रहे हो तो भी आपकी एलईडी ज़्यादा दिन तक नहीं चलेगी। तो जब ये दोनों चीज़ें आपकी लगी होंगी बिल्कुल अच्छे तरीके से, तभी आपकी ये जो एलईडी है लंबे टाइम तक काम कर पाएगी। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। और ये आपने सभी torch के अंदर देखा ही होगा कि ये हीटसिंक पीछे लगी होती है। ये इसी वजह से लगी होती है ताकि ये जो एलईडी होती है ना, जब इसको हम यूज़ करते हैं तो ये जो पीछे वाला पॉइंट है ये बहुत ज़्यादा हीट हो जाता है। और हीट होने की वजह से क्या है, अगर ये हीट सिंक नहीं लगी होगी तो ये एलईडी ओवर हीट होकर हमारी ख़राब हो जाएगी। तो इसीलिए यहाँ पे इसके पीछे ये हमारी एल्युमिनियम की शीट लगी होती है जिसको हम हीट सिंक बोलते हैं, और ये इसकी गर्मी को फैला देता है जिससे ये एलईडी हमारी लंबे टाइम तक काम कर पाती है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। और यहाँ पे देखिए मैं रेजिस्टेंस को आपको दिखा भी दूँ किस तरीके से आपको यूज़ करना है। तो ये देखिए मेरे पास ये वाली बैटरी है, तो इससे मैं आपको चेक करा देता हूँ। ये देखिए इस तरीके से हम क्या करेंगे, ये हमारा रेजिस्टेंस है, एक रेजिस्टेंस मैंने निकाल लिया है। अब इस रेजिस्टेंस के अंदर भी ना काफ़ी सारे लोगों के दिमाग में ये चलता है कि इसके अंदर प्लस कौन सा है माइनस कौन सा है। तो एक चीज़ मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ कि कोई भी रेजिस्टेंस हो, किसी भी टाइप का रेजिस्टेंस हो, उसके अंदर प्लस माइनस नहीं होता। तो इस रेजिस्टेंस को आपकी मर्जी है, जी आप इस साइड से वायर को जोड़ो या इस साइड से जोड़ो, इसके अंदर कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता। अब यहाँ पे इस एलईडी के अंदर भी काफ़ी सारे लोगों के अंदर दिमाग में ये चलता होगा कि इसको हम प्लस वाली लेग पे लगाएं या माइनस की लेग पे लगाएं। तो ये भी आपकी मर्जी पे डिपेंड करता है जी आप इसे प्लस वाले के साथ जोड़ो या माइनस वाले के साथ जोड़ो, वो आपकी मर्जी है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये देखिए मैं इसको इस साइड से जोड़ देता हूँ, ये हमारी प्लस वाली लेग है, यहाँ पे मैं रेजिस्टेंस को जोड़ रहा हूँ। ये मैं आपको चेक करा देता हूँ इस तरीके से ये एलईडी हमारी काम करेगी। ये मैंने इसको लगा दिया यहाँ पे, ठीक है, ये मैंने इस तरीके से लगा दिया। और एक लेग हमारी ये वाली है, तो इसके अंदर तो अब इसको रगड़ना पड़ेगा। तो मैं अपने टेस्टिंग डिवाइस से आपको चेक कराता हूँ इसको। तो ये देखिए ये मेरा टेस्टिंग डिवाइस है, तो इसको देखिए ये हमारा माइनस पे मैं इसको लगा रहा हूँ इस तरीके से। ये मैंने माइनस के साथ लगाया और ये प्लस के साथ लगाया। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये एलईडी हमारी इस तरीके से बिल्कुल बढ़िया तरीके से जल रही है। यहाँ पे देखिए ये जो रेजिस्टेंस होता है ये काम क्या करता है कि ये इसकी वोल्टेज को थोड़ा सा कम कर देता है। अगर आप इस एलईडी को डायरेक्ट यूज करोगे, ये देखिए एक एलईडी और है मेरे पास, इसके अंदर देखिए ये प्लस है, सॉरी यहाँ पे देखिए इसको मैं यहाँ पे इस तरीके से लगा रहा हूँ तो इसकी जो रोशनी है और तेज़ है, ठीक है। और यहीं पे अगर हम रेजिस्टेंस लगा के इसको यूज करते हैं तो इसकी रोशनी थोड़ी सी हमारी कम हो जाती है, जिसकी वजह से ये लंबे टाइम तक हमारी एलईडी काम करती है। तो यही मतलब होता है इसका। ये देखिए मैं दोनों को लगा के एक साथ दिखा दूँ आपको, दोनों के अंदर रोशनी का फर्क है। तो यहाँ पे जब आप रेजिस्टेंस यूज करोगे ना तो हमारी एलईडी की थोड़ी सी रोशनी कम हो जाती है, जिसकी वजह से हमारी एलईडी ज़्यादा टाइम तक अच्छे से काम करती है। तो यहाँ पे इस चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। अगर ये सारी चीज़ें ध्यान में रख के आप अपनी torch के अंदर इस एलईडी को या फिर किसी भी लाइट के अंदर यूज करोगे तो ये एलईडी आपकी लंबे टाइम तक काम करने वाली है, कोई दिक्कत आपको नहीं आने वाली। और ये नहीं है कि नहीं है कि अगर आपने फ्यूज रेजिस्टेंस और ये जो हीटसिंक होती है ये दोनों लगा ली तो आपकी एलईडी कभी ज़िंदगी में ख़राब ही नहीं होगी। ख़राब तो होगी भाई, लेकिन ये है कि जल्दी ख़राब नहीं होगी, लंबे टाइम तक आप अपनी इस एलईडी को यूज कर पाओगे। तो ये सारी चीज़ें ध्यान में रख के अगर आप अपनी इस एलईडी को कहीं पे भी यूज करोगे तो काफ़ी लंबे टाइम तक आप इसे यूज कर पाओगे। तो उम्मीद करता हूं कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और चैनल पर नए हो भाई तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।